Hello friends, welcome back to my YouTube channel Kushagra mom's world. तो फ्रेंड्स, आज मैंने अपने किचन में बनाए हैं Rasgulle. वाह, आ गया ना मुंह में पानी। और बनाए इतने ही आसान तरीके से है, पता है किससे? चावल के आटे से। वो तो आपको थंबनेल के नीचे कौन टाइटल में पता चल ही गया होगा। तो फ्रेंड्स, आपको भी बनाने हैं टेस्टी से Rasgulle, तो आइए मेरे किचन में चलते हैं और बनाते हैं टेस्टी से Rasgulle. अगर वीडियो अच्छी लगे तो please like, share and subscribe करना मत भूलना और प्यारा सा कमेंट भी। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाते हैं। तो यहाँ पर एक बाउल ले लिया है मैंने चावल का आटा, छोटी सी कटोरी है, एक कटोरी दूध। यहाँ पर पैन चढ़ा लिया है गैस पर, गैस को मैंने ऑन कर लिया है। ये दूध इसमें डाल दिया है एक कटोरी और इसमें उबाल आने दिया है मैंने। अब एक चम्मच डाल रही हूँ मैं इसमें, देखिए चीनी। चीनी को मेल्ट होने तक हम इसमें चलाते रहेंगे और एक उबाल आने देंगे। इस तरह से बिल्कुल जैसे मैं बता रही हूँ, स्टेप बाय स्टेप आप बनाना, बहुत ही टेस्टी Rasgulle आपके बनकर तैयार होंगे। अब देखिए, एक चम्मच डाल रही हूँ मैं इसमें desi ghee, जिस चम्मच से हम खाना खाते हैं वही वाला चम्मच है ये। तो इसको भी अच्छे से मिला लेते हैं। तो देखिए, इस तरह से हम कंटिन्यू इसको चलाते रहेंगे और घी और चीनी अच्छे से घुल गई है। तो अब मैं डाल लेती हूँ ये एक कटोरी चावल का आटा। इसको अच्छे से कर लेंगे मिक्स और बहुत ही जल्दी इसका एक डो बनकर तैयार हो जाएगा। तो इस तरह से कर लेंगे। देखिए, अब आधा कटोरी दूध में इसमें और ऐड करूँगी, यानी कि एक और आधा कटोरी, डेढ़ कटोरी दूध इसमें टोटल डलेगा। दूध की मात्रा थोड़ी सी आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हो। हमें बस एक स्मूथ सा डो बनाना है इसका। तो मैं इसमें देखिए आधा कटोरी दूध और डाल रही हूँ, मीन्स मैंने डेढ़ कटोरी दूध इसमें डाला है। तो दूध उबाल आया रखा था पहले ही, तो नॉर्मल टेम्परेचर पर ये था। तो मैंने ये देखिए मिला लिया है अच्छे से। और इसका जैसे हम रोटी का आटा बनाते हैं ना, तो इस तरह से बिल्कुल बना लेंगे। कुछ ही मिनटों में, एक दो मिनट में ही ये डो बनकर तैयार हो जाता है। देखिए, इस तरह से इकट्ठा कर लिया है मैंने और इसको मैं अब एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लूँगी। देखिए, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बता रही हूँ, बिल्कुल इसी तरह से आप बनाना, बहुत ही अच्छा आपका Rasgulle बनकर तैयार होंगे। ये देखिए, मैं प्लेट में इसको निकाल रही हूँ और थोड़ा सा ठंडा होने पर, मतलब हम हाथ से छू सके तो ऐसे हमें इसको करना है। ल्यूकवार्म होता है ना जो, तो उस टेम्परेचर हमें करना है इसका डाउन। और जब ये छूने लायक हो जाएगा तो हम इसके बना लेंगे Rasgulle की बॉल्स। तो यहाँ पर डाल रही हूँ मैं चाशनी के लिए पानी। यहाँ पर मैंने एक गिलास पानी लिया है और एक ही गिलास इसमें मैं चीनी डालूंगी, क्योंकि इसको बहुत गाढ़ी नहीं करना है, बस एक उबाल देना है जिससे ये चीनी बस घुल जाए और एक उबाल आ जाए। फिर हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे।
तो चीनी घुलने तक कंटिन्यू हम इसको चलाते रहेंगे और एक उबाल आने देंगे। फिर गैस का फ्लेम मैं बंद कर दूँगी और इधर बना लेती, देखिए छूने लायक हो गया है, मैंने छू कर देखा है इसको। तो बस अब इसकी हथेली पर थोड़ा सा घी लगाकर, देखिए एक चम्मच मैंने घी डाल दिया है इसमें, desi ghee, और इसका स्मूथ सा डो हम लगा लेंगे। इसमें पाँच मिनट भी नहीं लगते और ये आटा बनकर बिल्कुल तैयार हो जाता है रसगुल्ले बॉल्स के लिए। इधर हमारी चाशनी में भी एक उबाल आ चुका है। अब मैं गैस का फ्लेम बंद कर देती हूँ और इस आटे को अच्छे से लगा लेती हूँ, चावल के आटे को, जिससे हमें रसगुल्ले की बॉल बनानी है। तो मैंने हथेली पर घी लगा लिया है और अच्छे से इसको मैं बस दो तीन मिनट मुश्किल से लगती है और ये बहुत ही अच्छा आटा, ये डो बनकर हमारा तैयार हो जाता है रसगुल्ले का। तो ये देखिए बिल्कुल तैयार है। तो बस अब नींबू के आकार की या जितने भी छोटे बड़े आप चाहे हल्के हाथ से हम इनको गोल गोल बना लेंगे, जैसे लड्डू बनाते हैं ना, क्रैक्स नहीं होने चाहिए एक भी, ठीक है ना। तो इस तरह से मैं सभी रसगुल्ले की बॉल्स बना लूँगी। ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ। इस तरह से देखिए मैं आपको धीरे से दिखाती हूँ। हथेली के बीच में रख के राउंड राउंड घुमाइए बिल्कुल, और बहुत ही अच्छे हल्के हाथ से ही गोल गोल बनकर तैयार होंगे, एकदम हलवाई स्टाइल। कोई नहीं बता पाएगा कि आपने ये चावल के आटे से बनाए हैं। देखिए मैंने एक बड़े नींबू जितना साइज लिया है, क्योंकि ये डबल हो जाएँगे जब चाशनी पियेंगे ना ये, तो तब ये डबल हो जाएँगे। तो इसी तरह से मैं सारी रसगुल्ले की बॉल्स बनाकर तैयार कर लेती हूँ। तो आप क्या करेंगे, चाशनी के नीचे हम गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे और चाशनी को पूरा तेज़ गर्म कर लेंगे एक बार। जब तेज़ गर्म हो जाएगी तो हम इसमें ये बॉल्स, जब ये देखिए मैं बॉल्स डाल रही हूँ तो मैंने गैस का फ्लेम अब बिल्कुल स्लो कर लिया है। पहले खूब उबाल लगा लगवा लिया, तेज़ की हुई है मैंने चाशनी पूरी तेज़ गर्म, और सिम कर लिया है बिल्कुल आंच को। और अब मैं इसमें सभी बॉल्स डाल रही हूँ। तो पाँच मिनट तो मैं इसको बिल्कुल सिम आंच पर इसी तरह से इनको पकने दूंगी, जिससे अंदर से बिल्कुल भी कच्चे नहीं रहेंगे। ये देखिए, देख रहे हो आप, साइज डबल होता जा रहा है धीरे धीरे। तो पाँच मिनट स्लो आंच पे और पाँच मिनट फिर मैं इनको हाई फ्लेम पर करके दिखाऊंगी आपको। ये देखिए किस तरह से तैर रहे हैं ना ऊपर, इसका मतलब ये अंदर से बिल्कुल पक रहे हैं। तो पूरी पाँच मिनट हो चुकी है और देखिए किस तरह से फ्लोटिंग करने लगे। तो ये बिल्कुल सही पहचान है रसगुल्ले के पकने की। जब पाँच मिनट के बाद वो कम आंच पर इस तरह से फ्लोटिंग करने लगे, मीन्स तैरने लगे ऊपर, तो इसका मतलब हमारा रसगुल्ला बहुत ही अच्छे से पक रहा है अंदर से। देखिए कितना मोटा भी हो चुका है फूल कर। और अब मैं पाँच मिनट तक मैंने इनको टच नहीं किया, वैसे बिना टच करे भी ये बहुत अच्छे से अपने आप ही दे देखिए उलटते पलटते रहेंगे। अब मैंने आँच का आँच कर दी है तेज़, गैस का फ्लेम हाई कर दिया है। हाई फ्लेम पर अब मैं इनको पाँच मिनट और पकाऊंगी। ये देखिए किस तरह से तैर रहे हैं ना ऊपर नीचे, खुद ही पलट रहे हैं राउंड राउंड बॉल की तरह, देखिए ध्यान से। तो ये बहुत ही अच्छे बनकर तैयार होंगे।
बीच बीच में आप स्पैचुला से हिला सकते हो, लेकिन कोई ज़रूरत नहीं है स्पैचुला लगाने की, खुद ही ऊपर नीचे होते रहते हैं। मैं बिना स्किप करे वीडियो को आपको दिखा रही हूँ। प्लीज़ फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो बनाने का तरीका अच्छा लगता हो, समझ आता हो, तो please like, share and subscribe करना मत भूलना। और एक प्यारा सा कमेंट भी ज़रूर किया करो कि आपको मेरी recipe कैसी लगती है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पाँच मिनट तक ये पक चुके हैं पूरे। मैंने गैस का फ्लेम कर दिया है बंद, ठीक है ना। तो बंद फ्लेम है बिल्कुल। और दस मिनट के बाद मैं आपको निकाल कर दिखाऊंगी। जब ये ठंडा हो जाएगा, बिल्कुल अलग निकाल कर दिखाऊंगी चाशनी से। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब ये ठंडे हो चुके हैं और किस तरह से रस पिया हुआ है इन रसगुल्लों ने। तो मैं अब निकाल रही हूँ एक बाउल में, एकदम परफेक्ट बने हैं। ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ। तो ये कांच का बाउल लिया है मैंने, इसमें मैं ट्रांसफ़र कर रही हूँ। ऊपर से मैंने saffron के धागे लगा दिए हैं इसमें। थोड़ा सा पिस्ते का पाउडर डाल दिया है मैंने, पिस्ते को पीस कर रखा हुआ है, और ये केसर के धागे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये मेरे रसगुल्ले बनाने की recipe अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe करना मत भूलना, और एक प्यारा सा कमेंट भी। ये लीजिए फ्रेंड्स, पहली बाइट आप लोगों के लिए। बहुत ही टेस्टी बने थे। Thanks for watching.